हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय गणित की WORKSHEET पुनरावृत्ति कार्यपत्र दो, कक्षा है दो। पहला प्रश्न है बच्चों, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। निम्न वस्तु में से किसमें ज़्यादा तरल पदार्थ आएगा? तो बच्चों यहाँ पे बोला गया है कि किस वस्तु में सबसे ज़्यादा तरल पदार्थ आएगा, यानी कि पानी, तेल, दूध, मग, बोतल, कप या चम्मच। तो बच्चों मग में सबसे ज़्यादा तरल पदार्थ आएगा। अगला है बच्चों कि सत्ताईस में हम क्या जोड़ेंगे कि सैंतीस हो जाए। तो बच्चों सत्ताईस में हम दस जोड़ेंगे तो देखिए बच्चों ये कितना हो जाएगा, सैंतीस। तो उत्तर तीसरा हमारा सही है। ये किस जानवर के पैरों के निशान है? तो बच्चों ये बतख के पैरों के निशान है। इस माला में कितने मोती हैं? तो बच्चों इस माला में हम गिनेंगे कितने मोती हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस। तो ये दूसरा उत्तर हमारा सही है। अगला है बीस में तीस जोड़ेंगे कितना होगा बच्चों? बच्चों बीस में दस जोड़ेंगे, सॉरी बीस में दस जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा तीस। अगला है सही के लिए सही और गलत के लिए गलत का निशान लगाइए। तो बच्चों देखिए ये कितनी तिल्लियाँ हैं, ये है दस और ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये है पंद्रह। तो ये बिल्कुल सही है। दस में अगर जीरो जोड़ेंगे तो कितना होगा, जीरो। क्या ये सही है? तो बच्चों ये गलत है। दस में अगर जीरो जोड़ेंगे तो आएगा दस। सेब का आकार गोल है, ये बिल्कुल सही है। क्या ये दस के समूह में है? तो देखिए बच्चों एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो बच्चों ये नौ ही है, दस के समूह में नहीं है, ये गलत होगा। क्या यह सेब की प्रतिलिपि है? तो ये बिल्कुल सही है। अगला देखिए बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक बाल्टी में दस मग पानी आता है तो दो बाल्टियों में कितना मग पानी आएगा? बच्चों एक बाल्टी में दस मग आता है तो दो बाल्टियों में कितना आएगा? दो को गुणा करेंगे दस से तो ये आएगा बीस मग पानी। अगला है बच्चों, कौन सी आकृति वाली की सॉरी गोल और ये इस आकृति के दो दो वस्तुओं के नाम लिखें। तो बच्चों आपको बताना है इस आकृति की दो दो वस्तुएं। तो बच्चों दो दो वस्तुएं कौन सी होंगी? गोल गोल कौन सी होती है बच्चों? घड़ी। और आयताकार कौन सी होगी बच्चों?
आपने देखा होगा आपके स्कूल में श्याम पट होता है, ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे श्याम पट। अगला है कि अंदाज़ा लगाओ कि निम्न बर्तन कितने जग पानी डालने से पूरा भर जाएगा। तो बच्चों देखिए ये बर्तन आपको दिया गया है, आपको बताना है कि ये जग, ये जो दिया गया है ये कितने जग पानी से भरेगा। तो ये एक जग पानी से भर जाएगा। अगला है तुम नहाने के लिए कितने मग पानी इस्तेमाल करते हो। बच्चों नहाने के लिए आप कितना जग पानी इस्तेमाल करते हो? तो यहाँ आप लिखेंगे अठारह से बीस जग। अगला प्रश्न है क्रमबद्धता में पूरा कीजिए। तो बच्चों आपको इसे पूरा करना है। पाँच, दस, पंद्रह। तो देखिए बच्चों पाँच पाँच कदम ये आगे चल रहा है, तो पंद्रह के बाद बीस, फिर पच्चीस और तीस। अगला है चित्रात्मक प्रश्न, पेंसिल को निम्न निर्देश अनुसार विभिन्न ओर से देखने पर कैसी दिखाई देगी उसका चित्र बनाइए। तो देखिए बच्चों पेंसिल ऊपर से देखने पे कैसी दिखाई देगी? गोल दिखाई देगी, ठीक है। नीचे से देखेंगे तो बच्चों नीचे से भी कैसी दिखाई देगी? नीचे से भी गोल ही दिखाई देगी। और सामने से देखने पे बच्चों, सामने से देखने पे पेंसिल हमें कुछ इस तरह से दिखाई देगी, ठीक है। अगला है वर्णात्मक प्रश्न, माँ घर में लड्डू बना रही है, उन्हें दस लड्डू के डिब्बे बनाकर पड़ोस में बांटने हैं। थाल में सत्ताईस लड्डू है, चलो माँ के साथ हम भी लड्डू के डिब्बे बनाएं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखिए बच्चों कितने घरों में लड्डू बटेंगे? दस दस लड्डू के डब्बे बना के पड़ोस में बांटने हैं। कुल कितने लड्डू है बच्चों? सत्ताईस। दस दस के कितने बनेंगे? दस के एक और दस का एक, यानी कि दो घरों में ही लड्डू बटेंगे, ठीक है। कितने लड्डू शेष बचे? तो बच्चों सत्ताईस में से बीस लड्डू बट जाएंगे तो कितने बचेंगे? सात लड्डू शेष बचेंगे। अगला है एक बोतल में चार गिलास जूस आता है, तो बताइए कि ऐसी दो बोतलों में कितना जूस आएगा। बच्चों एक बोतल में चार गिलास आता है, ठीक है, तो दो बोतलों में कितना आएगा? तो दो बोतलों में आठ गिलास जूस आएगा, ठीक है, और एक बोतल में चार गिलास जूस आता है। तो इस तरह से बच्चों आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।